And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love.
Hello guys, welcome back to my channel. देखिए ये एरिका पाम मेरा डंटी टूटा हुआ था तो उसको ले ली और ये कूलर में चाय पी थी तो वो कप मैं लेती आई थी कि कुछ ना कुछ बनाऊँगी और एक झाड़ू था तो तीनों को मिलाकर मैं जुगाड़ लगाई। तो झाड़ू में से मैंने एक पतला स्टिक निकाला, हॉट ग्लू से पत्ते के पीछे से मैं चिपका दी और ये कूलर को मैं स्प्रे पेंट से पेंट कर दे रही हूँ। आप चाहें तो एक्रिलिक पेंट से भी कर सकती हैं कि वो तो और कम बजट में बन जाएगा। मेरे पास स्प्रे पेंट था तो मैंने स्प्रे पेंट से पेंट कर लिया। और स्प्रे पेंट का फ़ायदा होता है कि देखिए तुरंत के तुरंत ये सूख जाता है। तो इसी हो, इसमें होल कर दी थी ये कुल्हड़ में इसमें तो, और स्टिक मैं लगा दी तो मजबूत हो गया। और देखिए इस तरह से एक डेकोरेटिव आइटम हमारा रेडी हो गया। इसको कहीं भी आप डेकोरेट करके रखिएगा तो बहुत प्यारा लुक आने वाला है। और इसमें मात्र खर्च बीस रुपये आएगा। एक्रिलिक पेंट एक डिब्बा लाइए बीस रुपये का और आपका काम आसान हो जाएगा। तो चलिए ये तो हो गया। चलिए अभी ये नारियल तेल का डिब्बा है और ये कार्डबोर्ड है तो इससे भी कुछ नया जुगाड़ करते हैं। तो मैंने तीन सर्कल ड्रॉ करके कट कर लिया, एक बड़ा, उससे छोटा, फिर उससे छोटा, तीन ये हो गया। और ये कार्डबोर्ड है तो इससे एक चौड़ा, इससे थोड़ा सा चौड़ा और इससे थोड़ा सा कम चौड़ा, इस तरह से मैंने तीन गो ये भी तीन रेडी कर लिया है। और एक लंबा, उससे लंबा, फिर उससे लंबा। जो सबसे पतला है वो सबसे लंबा रहेगा, बीच वाला बीच में रहेगा। तो अब इस कार्डबोर्ड को थोड़ा सा राउंड शेप कर लेते हैं ताकि इस डिब्बे पे चिपकाना है तो डिब्बे के आकार को तो बनाना पड़ेगा ना कार्डबोर्ड को। तो मैंने ऐसे ऐसे तीनों को कर दिया। अब इस पे मैं हॉट ग्लू लगा करके एक के ऊपर एक तीन लेयर चिपका दूंगी। आप चाहें तो फेविकॉल से चिपका सकती हैं, लेकिन फेविकॉल में यही है कि एक चिपकाइएगा फिर उसके उसको थोड़ा मतलब थोड़ा देर के लिए सूखने के लिए रखना पड़ेगा रस्सी से बांध कर, और फिर दूसरा लेयर, फिर तीसरा, ऐसे होना, ऐसा करना पड़ेगा। और हॉट ग्लू में है कि फटाफट ग्लू लगाते जाइए और ये चिपकते जाएगा। तो मैंने देखिए बातों बातों में दो लेयर चिपका लिया और तीसरा जो सबसे पतला वाला है इसको सबसे ऊपर मैं चिपका रही हूँ, तो ये भी आसानी से चिपक गया। तो देखिए इसका शेप कुछ इस तरह से आ रहा है। अब रहा ढक्कन की बारी, तो ढक्कन को भी ऐसे ही चिपका लेंगे। तो सबसे पहले बड़ा वाला मैं चिपकाऊंगी, उसके बाद उससे थोड़ा सा छोटा है उसको चिपकाऊंगी और उसके बाद सबसे छोटा वाला चिपकाऊंगी। तो इस तरह से इस पर भी तीन लेयर मैं चिपका दी। तो देखिए इस तरह से अभी इसका ढांचा बन करके रेडी हो गया। ये बनने के बाद बहुत सुंदर लगेगा और किसी को पता नहीं चलेगा कि ये नारियल तेल का डिब्बा है। तो मेरे घर में काम हुआ था, उसमें से मेरे पास फेविकॉल बचा हुआ था वो डिब्बा में, तो मैंने उस कटोरी में निकाल लिया और छोटे छोटे पीस में ये कागज़ को कट कर ली हूँ। अब इसका जो कि कॉर्नर है ख़राब दिख रहा है तो मैं इससे कवर कर दूँगी और इसको फेविकॉल से चिपका देने के बाद ये और हार्ड हो जाता है, बहुत मजबूत हो जाएगा। तो इसके लिए भी मैं इसको कवर कर रही हूँ। तो देखिए उसको तो मैंने कवर करके रख दिया। अब ढक्कन की बारी है तो ढक्कन को भी कवर कर लिए। अब चलते हैं इस पर वाल पुट्टी लगाते हैं। तो वाल पुट्टी मैं इस पर नहीं लीपूँगी, इसको लेप लगाना है तो मैं इसमें पीओपी लगाऊंगी। मेरे पास फॉल सीलिंग में जो काम हुआ था उसमें से थोड़ा सा पीओपी बचा था, तो मैं इसको एकदम पेस्ट बना ली हूँ और इसी से इसको पूरा लेप दूंगी। जैसे फेस पैक लगाते हैं चेहरे पे तो वैसे ही मैं इसको पूरा फेस पैक की तरह इसको कब मतलब लगा करके, लेप करके रख दूँगी सूखने के लिए। और ये दस मिनट में देखिए पूरा हार्ड हो चुका है तो ये कंप्लीट हो गया। देखिए दोनों कंप्लीट हो गए। अब मैं वाल पुट्टी निकाली हूँ। अब इस वाल पुट्टी में मैं पानी डाल करके आटे की तरह इसका मतलब लोई बना लूँगी। देखिए कितना सुंदर आटे की तरह मैंने इसको गूँथ लिया। इसको है कि जितना ही आप गूँथिएगा उतना ही मुलायम बनेगा और जिस आकार को चाहिएगा उस आकार में ये ढल जाएगा। तो मैंने स्टिक बना लिया और उसमें से ऐसे ऐसे उंगली से कर दिया तो एक ये फ्लावर का डिज़ाइन बन जाएगा। आप ऐसे गुलाब का फूल बना सकती हैं। मैं गुलाब के फूल के लिए ऐसे बनाई हूँ। तो देखिए कितना इजी है, स्टिक बनाइए और ऐसे ऐसे कर दीजिए और आपका गुलाब का फूल रेडी हो जाएगा। इसको ऐसे कर देने के बाद देखिए कितना सुंदर गुलाब का फूल का मतलब शेप आ गया और इसको थोड़ा सा ऐसे कर दीजिए। कितना सुंदर, कितना प्यारा, देखिए झटपट गुलाब का फूल आपका बन गया। तो इस तरह से एक समझिए ये भी DIY हुआ। आप लोग गुलाब के फूल वाल पुट्टी से ऐसे बना सकते हैं और कहीं भी किसी भी जगह चिपका करके उस जगह को डेकोरेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे गुलाब के फूल ही बनाई हूँ। आप चाहें तो कुछ दूसरा डिज़ाइन भी बना करके इस पर लगा सकती हैं। तो मुझे मेरे दिमाग में अभी यही आया तो मैं सोची इस पर गुलाब का फूल बहुत अच्छा लगेगा। तो मैंने गुलाब का फूल बना दिया और छोटा छोटा मैं अब लीफ बनाऊँगी और लीफ बना करके इसके दोनों साइड से दो दो लीफ चिपका दूँगी। तो देखिए ये पतला पतला और छोटा छोटा मतलब फूल से थोड़ा छोटा होना चाहिए क्योंकि फ्लावर के अनुसार अगर बनाएँगे तो उस पर जगह नहीं है उतना और अच्छा भी नहीं दिखेगा। तो बस इसमें मैंने चम्मच का पीछे मतलब फॉग का पीछे वाला डंटी से लिप का जो डिज़ाइन होता है लिप पे, उसी तरह का मैंने डिज़ाइन इस पर क्रिएट कर दिया और इसके बैक साइड में फेविकोल लगा करके इसको इस पर चिपका दूँगी। तो देखिए उल्टा साइड से चिपकाना है, नुकीला पार्ट को मैं फ्लावर की तरफ़ चिपकाई हूँ। आप चाहें तो नुकीला पार्ट को बाहर से भी चिपका सकती हैं। तो मैंने वैसे नहीं किया, मैंने ऐसे चिपका दिया है। तो दो और फ्लावर बना मतलब दो और लीफ बनाते हैं और बना करके उसे भी इसके जिधर अपोजिट मतलब इसके एक तरफ़ जो नहीं चिपका है उधर भी चिपका लेंगे। तो देखिए ऐसे ऐसे इस पर निशान बना देते हैं, जैसे पत्ते में निशान होता है ना वैसे ही निशान बना देना है और बना करके इसके बैक साइड पे फेविकोल लगाना है और उसको उसके बगल में गुलाब के फूल के बगल में चिपका देना है। तो ये आराम से चिपक जाएगा और चिपकने के बाद जब ये हार्ड हो जाएगा तो छूटेगा भी नहीं, टूटेगा भी नहीं, मतलब मजबूती हो जाएगी इसमें। तो देखिए एक को चिपका लिया मैंने और दूसरे के लिए फेविकोल लगाया और इसे भी मैं चिपका लूँगी। और कुछ कुछ जगह पर थोड़ा मतलब थोड़े थोड़े जगह पर मैं चारों तरफ़ से इसको ऐसे ही चिपका करके, ऐसे ही फ्लावर और लिप चिपका करके इसको डेकोरेट कर दूँगी। तो आप कोई भी डिज़ाइन ले सकती हैं। देखिए मैं बनाई हूँ ऐसे, तो ये अब सूख चुका है, थोड़ा सा इसको पेंट वेंट करना है तो और थोड़ा सा ये सूखेगा तब तक वो जो क्रिसमस ट्री के लिए मैंने रखी हुई है तो उससे भी मैं बनाऊँगी। अभी देखिए मैंने यहाँ पे फेविकोल लगाया ढक्कन पे और इस पर एक स्टिक बना करके ऐसे ऐसे लपेट दी, क्योंकि इस पर कोई जगह नहीं था। बाद में मुझे लगा कि इस पर भी रोज़ ही बना करके चिपका देती तो ज़्यादा अच्छा लगता। आप लोगों को अगर बनाना होगा तो ये जो ढक्कन है, ढक्कन पर भी रोज़ ही जैसे गुलाब के फूल उस पर चिपकाई थी वैसे ही चिपका लीजिएगा। अब चलिए इस क्रिसमस ट्री को दो मैं कट करके रखी हूँ।
तो इसके किनारी अच्छे नहीं दिख रहे हैं तो किनारी को पहले वाल पुट्टी से कवर कर लेते हैं, तब उसके बाद कुछ करेंगे। तो देखिए मैंने ये स्टिक लंबा सा एक बना लिया और इसी से उसकी किनारी को कवर कर देंगे। तो देखिए एक लंबा स्टिक बन गया। अब किनारी पे थोड़ा सा फेविकोल लगाना है, लगा करके उसके ऊपर से ऐसे ऐसे करके इस वाल पुट्टी से किनारी को कवर कर दीजिए तो नीट एंड क्लीन दिखेगा और मज़बूत भी हो जाएगा। तो मैंने फेविकोल लगा करके और उसके कॉर्नर को वाल पुट्टी से कवर कर दिया। इसे भी मैं वैसे ही कवर कर दूँगी, नहीं तो देखिए कितना गंदा दिख रहा है। तो चलिए वो हो गया। इस पर मैंने फेविकोल लगाया कार्डबोर्ड पे और एक स्टिक बना करके ऐसे चिपका दिया और फिर एक और स्टिक बना करके ऐसे चिपका दिया। तो इसको तिरछा तिरछा कोई भी डिजाइन आप बना सकती हैं। मैं अभी स्टिक बनाई, इसके बाद एक एक और पतला बना करके स्टिक ही मैं चिपकाऊंगी और उसके बाद मैं इसमें लिप बनाऊंगी। तो मतलब इसमें डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन मैं बनाती जाऊंगी, लेकिन हाँ कार्डबोर्ड पे मैं फेविकोल लगा करके चिपका रही हूँ। आप भी जब भी चिपकाइएगा तो कार्डबोर्ड पे तो फेविकोल लगा कर चिपकाइएगा, इससे मजबूती इसकी ज़्यादा हो ज़्यादा हो जाएगी। तो चलिए इसको तो मैंने डाली बना दिया। अब ये पतला मैंने स्टिक बना करके छोटा छोटा इसमें से कट किया और जैसे हम लोग हाथों पे मेहंदी में डिज़ाइन बनाते हैं वैसे ही मैं इसमें पतला पतला लिप बना करके चिपका दे रही हूँ। और इधर का भी खाली जो स्पेस है उसमें भी मैं पतला पतला लिप बना करके ही फिल करूँगी। तो देखिए पतला मैंने बना लिया स्टिक। अब इसको छोटा छोटा टुकड़ा करना है और आराम से उसमें चिपकाते जाना है। तो ज़्यादा मेहनत भी नहीं लेगा और ज़्यादा माथा पच्ची भी नहीं करनी है और फटाफट हमारा बन जाएगा। तो हो गया। अब चलिए एक पतला स्टिक मतलब बनाया और इधर से राउंड शेप किया और इधर से राउंड शेप एक डिज़ाइन ये हो गया। इसको भी इसमें चिपका लेते हैं। तो यहाँ मैंने फेविकोल लगाया, इसको यहाँ पे चिपका दिया। तो इसी तरह से फिर एक और मैं बना लेती हूँ पतला वाला। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। बीच में मैंने दो लंबा स्टिक चिपकाया, फिर लिप चिपकाया, फिर उसके बाद ये देखिए ऐसे मैं राउंड शेप बना रही हूँ इधर से और इसका राउंड हो गया तो उधर से कट लगा दूँगी और उधर से इसके अपोजिट से भी ऐसे ऐसे राउंड से बना देना है और बना करके इसी डिज़ाइन को मतलब बनाते जाना है और उसको पूरे लाइन को चिपका देना है। तो देखिए ऐसे बन गया, उसको उठाए और यहाँ पे फेविकोल लगाए, इसको यहाँ पे रख दिए, ये चिपक गया। इसी तरह से इस लाइन को मैं पूरा कर ली हूँ। इसी तरह से फिर कोई दूसरा डिफरेंट डिज़ाइन बनाइए और इस पे चिपकाइए। तो मैं डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन बनाती जाऊँगी और इसी तरह से इसको पूरा को कवर करूँगी। तो देखिए मैं स्टिक बनाई और इसको रस्सी की तरह ऐसे ऐसे लपेट दिया और लपेटने के बाद थोड़ा सा इसको और ऐसे घुमा देंगे ताकि एकदम रस्सी का शेप ले ले। और देखिए इसको यहाँ पे फेविकोल लगा देना है और इस रस्सी को उठा करके वहाँ पे चिपका देना है। तो देखिए मैं इसको ले जा करके यहाँ पे ऐसे रख दूँगी और थोड़ा थोड़ा ऊपर से दबा देना है। ऊपर से दबा देने से ये होगा कि इसमें अच्छे से फेविकॉल में ये पकड़ लेगा तो सूखने के बाद छूटेगा नहीं, मजबूती बनी रहेगी। और किनारी को भी थोड़ा अच्छे से फिनिश कर लेना है ताकि नीट एंड क्लीन दिखे किनारी। तो देखिए इधर से मैंने दबा दिया और इधर से एक्स्ट्रा पार्ट है उसको निकाल करके किनारी को भी यहाँ फेविकोल लगाऊंगी और थोड़ा सा ऐसे ऐसे कर दूँगी तो चिकना हो गया। इसी तरह से कुछ कुछ नया नया डिज़ाइन बनाते जाइए और इस तरह से इसमें फिल करते जाइए। अब मैं छोटा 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 बॉल बना रही हूँ और बॉल बना करके इसको यहाँ पे मैं चिपका दी हूँ। अब देखिए इसमें पेन का जो पीछे वाला पार्ट होता है ना, वो नुकीला थोड़ा राउंड शेप में होता है, उसमें थोड़ा होल होता है तो उससे दबाइएगा तो इसमें एक अच्छा सा डिज़ाइन क्रिएट हो जाएगा। तो देखिए मैंने गोल गोल बनाया और इस पेन की मदद से ऐसे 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 इसमें दबा दिया। तो इस तरह से जब दब जाएगा तो अंदर का जो डिज़ाइन उभरेगा बहुत सुंदर लगेगा। तो देखिए मैंने न, मैं नज़दीक से दिखा दे रही हूँ। देखिए कितना सुंदर इसमें डिज़ाइन क्रिएट हो गया। तो मेहनत भी नहीं लगा और फटाफट ये हो गया। तो चलिए अब एक रस्सी और बनाते हैं। यहाँ पे मैं फेविकोल लगा ली हूँ और दो स्टिक बना करके रेडी की हूँ। अब दोनों को ऐसे लपेटेंगे जैसे रस्सी लपेटते हैं। तो इस तरह से अपोजिट करके ऐसे ऐसे करके रस्सी बन के हमारा रेडी हो गया। रस्सी बनाने में बहुत आसानी से मतलब ये बनता है। तो चलिए इसको उठाएँगे और वहाँ फेविकोल जहाँ लगा हुआ है उस पर ऐसे रख देंगे। तिरछे तिरछी मैं लगा रही हूँ, आप सीधा सीधी भी लगा सकती हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कैसे बनाना है। तो दोनों किनारे को ऐसे दबा करके निकाल लेना है, एक्स्ट्रा पार्ट जो निकल होगा वो निकल जाएगा। और देखिए बन करके ये रेडी हो गया। थोड़ा सा महीनी काम है इसमें और थोड़ा सा टाइम टेकिंग है तो, लेकिन बनने के बाद ये बहुत सुंदर लगेगा जब कलर इसमें आ जाएगा तो। तो चलिए अब थोड़ा सा जल्दी वाला बनाते हैं। तो बड़ा बड़ा मैं बॉल लगा दी हूँ, बना दी हूँ और यहाँ पे मैं फेविकोल लगाई और इसको मैं यहाँ पे रख दूँगी। और मुझे इसमें कुछ डिज़ाइन सूझ नहीं रहा था तो मेरे पंखे का कम बेस करने वाला स्पीड वाला जो होता है वो टूट गया था, निकलाया था, तो वहीं मुझे दिख गया। मैं उसी से इसको दबा दी और दबा कर देखी कि ये कैसा डिज़ाइन होता है, तो मुझे लगा बहुत अच्छा। तो मैं इसी से अब पूरे को, को बना करके फिल कर दूँगी ताकि मेरा समय भी बच जाएगा और सुंदर डिज़ाइन भी क्रिएट हो जाएगा। तो पंखे का जो कम बेस करने वाला है वो भी आज मुझे काम दे दिया। तो ये तो पतला है, ये तो सूख करके एकदम रेडी हो चुका है। तो चलिए इसको अब इसका नीचे का पार्ट स्टैंड बनाएंगे जिस पे ये खड़ा करेंगे और ये जब खड़ा हो जाएगा तब पेंट उंट करके इसको कंप्लीट कर देंगे। तो चलिए इसको रखते हैं साइड में। इसको मैं दिखाती हूँ। ये गोल गोल जो मैं बना करके और पंखे का जो टूटा हुआ कम बेस करने वाला था उससे मैं इसको बना दी डिज़ाइन, तो ये हो गया। मैं आशा नहीं की थी कि इस तरह से इसमें डिज़ाइन बनेगा। तो एक मैंने ऐसे ही मन में झुंझलाहट था कि क्या बनाऊँ, तो ऐसे ही उसको रखा और डैप किया तो बहुत सुंदर डिज़ाइन हुआ। मैंने उसी से ही उसको बना दिया। अब चलिए इस झाड़ू से मोटा मोटा दो मैं और निकाल ली लकड़ी और झाड़ू को रखेंगे साइड में और इसके लिए स्टैंड तैयार करेंगे। तो एक ये डिब्बा था, शॉपिंग की थी तो उसी में से ये डिब्बा मिला था, उसमें मैंने थर्मोकोल चिपका दिया और उस क्रिसमस ट्री के बराबर में रस्सी मतलब सॉरी लकड़ी ले ली और दो मतलब ली हूँ और इसको हॉट ग्लू से इसके बैक साइड में चिपका दूँगी। और बैक साइड में जब ये हॉट ग्लू से लकड़ी चिपक जाएगा तो ऊपर से थोड़ा सा ये कार्डबोर्ड से कवर कर दूँगी। तो देखिए इसमें कार्डबोर्ड छोटा छोटा मैंने कट कर लिया है और इसमें ग्लू लगा करके ऊपर से चिपका करके तो और मज़बूत हो गया। अब इसको इस थर्मोकॉल में मैंने दबा दिया तो ये स्टैंड बन के रेडी हो गया। और ये देखिए ये वाल पुट्टी नहीं है, ये पीओपी है। बहुत जल्दी पीओपी सूख जाता है। मेरे घर में फॉल सीलिंग का काम हुआ था तो उसी में से बचा हुआ है तो मैं इसी से इसका स्टैंड को पूरा मतलब लेप लगा दी हूँ। अभी तो आप लोगों से मैं बताई हूँ कि फेस पैक जैसे हम लोग लगाते हैं चेहरे पे तो उसी तरह से मैंने लगाकर उसको रख दिया सूखने के लिए। देखिए ये तो सूख करके रेडी हो चुका है तो कितना सुंदर हो गया। अब सूखने के बाद बहुत बढ़िया मतलब दिख रहा है। अब इसको थोड़ा सा पेंट करेंगे। तो देखिए ये भी अब सूख गया है दोनों तो इनको भी दिखा लेते हैं। देखिए दोनों सूख करके रेडी हो गया है। तो ये तो बहुत सुंदर लग रहा है और कम मेहनत में बना है। तो मुझे तो इस पर बहुत नाज है कि ये कम मेहनत में बना है। उसमें तो थोड़ा महीनी काम था तो ज़्यादा लगा। चलिए अब एशियन पेंट मैं रखती हूँ ऑयल पेंट तो इसी से मैं पेंट कर लेती हूँ सबको। पहले इसको पेंट, एक कोट पेंट करेंगे, उसके बाद दूसरा दूसरा इस पर कलर करके डेकोरेट कर देंगे। तो हमेशा मैं छोटा छोटा डिब्बा लाती हूँ ऑयल पेंट का। तो देखिए मैंने ऑयल पेंट से ही पेंट किया है। इससे ये होता है कि इस पर वार्निश की ज़रूरत नहीं पड़ती है और ये इसका कलर जल्दी जाता नहीं है, बहुत दिनों तक नया के नया ही रहता है। तो चलिए ये तो हो गया। अब मेरे पास एक्रेलिक पेंट थोड़ा सा था तो उससे इसका ऊपर वाला कलर थोड़ा सा मैं चेंज की हूँ क्योंकि वो ज़्यादा डीप था और मुझे थोड़ा सा हल्का कलर में चाहिए तो मैं थोड़ा थोड़ा लगा दी हूँ और हाथों से इसको मिला दी थोड़ा ब्रश से मतलब जहाँ जैसे हुआ वैसे मिला दी हूँ। और ये इसमें मैं गोल्डन थोड़ा सा लगा दे रही हूँ। ये भी ऑयल पेंट है गोल्डन का तो मैंने इसको गोल्डन कर दिया और इसमें भी थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि गोल्डन कर देंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो मैं जितना इसका कॉर्नर है उस पर हल्का हल्का गोल्डन लगा दूँगी और हाथों से मिला दूँगी तो ये बढ़िया से दिखेगा। तो देखिए ये इस तरह से ये ढक्कन हो गया हमारा और ढक्कन का जो होल है ऊपर उसका मैं अब कुछ सो बटन या कुछ भी लगाऊँगी उस पर ताकि देखने में अच्छा लगे। आप लोग ये ऐसा नहीं बनाइएगा, रोज़ बना लीजिएगा, सबसे सुंदर लगेगा। मैंने जो गलती की उसको आप लोग सुधार लीजिएगा। तो चलिए इस तरह से मैं अपने डिब्बे को गोल्डन टच थोड़ा थोड़ा दे दे रही हूँ हल्का हल्का हाथों से। जहाँ जहाँ उभरा हुआ चाहिए मुझे उस वहाँ वहाँ मैं गोल्डन लगा दी हूँ। तो देखिए इस तरह से कुछ इसका लुक आया है। अब बहुत सुंदर, मुझे तो बहुत सुंदर लग रहा है। प्लीज़ दोस्तों आप लोगों को अच्छा लगेगा तो कमेंट करके मुझे बताइएगा ज़रूर कि नारियल तेल का ये जुगाड़ कैसा है। तो ये सो बटन मेरे पास था तो मैं फेविकॉल से इसके ऊपर रख दूँगी। इसमें आप लोग ड्राई फ्रूट रख करके डाइनिंग टेबल पे रख सकती हैं, देखने में भी सुंदर लगेगा और जब भी मन करा, मन किया तो निकाल कर एक खा लिए। या इसमें आप इयरिंग रख सकती हैं, अपने छोटे मोटे ज्वेलरी रख करके डाइनिंग टेबल, ड्रेसिंग टेबल पे रख सकती हैं। और ये भी देखिए दोनों सूख करके हमारा रेडी हो चुका है, तो देखने में कितना सुंदर लग रहा है। और ये भी मेरा सूख करके रेडी है। तो देखिए सब मेरा डी आप लोगों के सामने है। इसमें से कौन सा डी आप लोगों को ज़्यादा पसंद आया और पसंद आएगा तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। और नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए ओके बाय, टेक केयर।